नमस्कार दोस्तों, ghost stories by Yadav ji पर मैं सूरज यादव एक बार फिर हाजिर हूं एक सच्ची और डरावनी कहानी के साथ। सभी पुराने सब्सक्राइबर्स को राम राम और नए व्यूवर्स को भी मेरे राम राम। तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे और हमेशा की तरह मुझसे गुस्सा भी होंगे कि सूरज भाई बार बार बोल के गायब हो जाते हो कि आपसे कहानी रेगुलर डालूंगा और तीन महीने से कहाँ थे तुम? भाई यही सब सवाल है ना आप लोगों के दिमाग में। इन सब सवालों के जवाब मैं आपको एक दिन लाइव स्ट्रीम में आकर दूंगा, जब लाइव आप मुझसे कुछ भी सवाल पूछ पाएंगे और हम लोग आपस में बातें कर पाएंगे। लेकिन नए व्यूअर्स का ध्यान रखते हुए पहले आज अपनी कहानी शुरू कर लेते हैं। पहले एक अच्छी सी कहानी और उसके बाद बातचीत। तो आज की कहानी भेजी है मुझे इटावा से मोनिका जी ने, और जिस फैमिली की कहानी मैं आपको अब सुनाने वाला हूँ ये उसी फैमिली की सबसे छोटी बेटी हैं। मोनिका जी ने मुझे ये कहानी आज से तीन महीने पहले ही भेज दी थी, लेकिन आप जानते हैं कि मैं कहानी किन्हीं कारणों की वजह से नहीं डाल पाया, तो इसी वजह से इनकी कहानी ये रह गई थी। तो क्षमा करिएगा मोनिका जी मुझे कि आपकी कहानी आने में इतना लेट हो गया। तो अब बात कर लेते हैं मोनिका की फैमिली की। तो जैसा कि व्हाट्सएप मैसेज पे मैंने पढ़ा था, मोनिका की एज अभी लगभग 18 साल के आसपास है और ये अपनी माता पिता की सबसे छोटी संतान है। अब इनके माता पिता का कुछ नाम रख लेते हैं अपनी इस कहानी में, क्योंकि इन्होंने पूरी कहानी के दौरान पूरा मैंने टेक्स्ट पढ़ा, पूरी कहानी पढ़ी और उसमें कहीं भी इन्होंने अपने माता पिता के नाम का जिक्र नहीं किया। और ये अच्छा भी है कि भाई क्यों ही किसी को उनका नाम पता चले। तो अपनी इस कहानी में इनके पिताजी का नाम रख लेते हैं मदन और इनकी माताजी का नाम रख लेते हैं सीमा। तो अब जो कहानी मैं सुनाने वाला हूँ वो मदन और सीमा के ही पॉइंट ऑफ व्यू से सुनाई जाएगी। और मोनिका जी मुझे थोड़ा क्षमा करिएगा कि क्योंकि मैं बार बार जी शब्द का इस्तेमाल करूंगा तो व्यूअर्स थोड़े से इरिटेट हो जाते हैं, तो मैं अब से इस कहानी को जो मुख्य किरदार हैं उनका नाम मदन और सीमा करके ही बोलूँगा। तो पहले इसे क्षमा चाहता हूँ मैं आपसे। तो मदन और सीमा को इनकी शादी के बाद लगातार चार बेटियां हुई। फिर पांचवें नंबर पर हुआ इनका एक बेटा और फिर से एक बेटे की चाह में इनको एक और लड़की हुई जिसका नाम है मोनिका, जिसने कहानी हमें भेजी है। और ये लड़की अब अपने माता पिता के साथ नहीं रहती है, क्योंकि ये कहती है कि मेरे माता पिता इतने लालची हैं कि इनकी वजह से मेरे भाई बहनों का जीवन बिल्कुल नाश हो गया एक तरीके से, और मैं नहीं चाहती कि उनका साया भी मुझ पर पड़े। अब आपको बहुत अजीब लग रहा होगा सुन के, कोई अपने पेरेंट्स के बारे में ऐसे बात कर रहा है, लालची हैं और उन्होंने मेरे भाई बहनों का जीवन बर्बाद कर दिया। तो जब आप ये कहानी पूरी सुनेंगे तो आपको पूरा विश्वास हो जाएगा कि हाँ, मोनिका बिल्कुल ठीक कह रही है। तो थोड़ा सा और जान लेते हैं मदन और सीमा के बारे में। मदन छोटे मोटे काम किया करते थे, जैसे कि चूड़ियां बेच लेना रेहड़ी पर, और बहुत छोटे छोटे काम, सीजन के साथ कभी फल बेच लेना, कभी सब्जी बेच लेना। और सीमा एक हाउसवाइफ, ये लोग किराए पर रहा करते थे और इतनी बड़ी फैमिली होने की वजह से इनकी जो कमाई थी मदन की, वो इन्हें पूरी नहीं पड़ रही थी। और ऊपर से इनकी जो वाइफ है सीमा, इनका नेचर एकदम बहुत ही भयंकर रूप से लालची किस्म का, मतलब बच्चों को खाने को भी ठीक से नहीं देती थी। बस जितना आपके पॉसिबिलिटी है आपकी, आपको उतना तो करना ही चाहिए। बस इनका काम था कि किसी तरीके से पैसे बच जाएं और पैसे बचा बचा के मैं अमीर हो जाऊं। इनका छोटा सा कॉन्सेप्ट था कि बस मुझे अमीर होना है बाय हुक और बाय क्रुक कैसे भी, मतलब अगर किसी का गला काटना पड़े ना उसके लिए तो भी ये तैयार थी। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा इनकी बेटी ने खुद बताया। अब पैसों के लालच में इन्होंने पता नहीं किस किस के सामने सर नहीं झुकाया और पता नहीं कैसे कैसे ऊट पटांग उपाय नहीं किए। पहले बेटे के चक्कर में कि भाई मुझे बेटा पैदा हो जाए, और उसके बाद जब बेटा हो गया तो अब इनका सिर्फ एक ही मोटो था लाइफ का, वो था पैसा कमाना। और उसके लिए किसी भी तरह का तंत्र, कोई उपाय, कोई टोटका, कुछ भी करने को तैयार थी और ये करती भी थी। और फिर ऐसे ही बाबाओं के, तांत्रिकों के, मौलवियों के चक्कर काटते काटते ये पहुंचे एक ऐसे इंसान के पास जिसने इनको खबीज के बारे में बताया कि एक ऐसी शक्ति है जो कुछ खास इमली के पेड़ों पर ही रहता है और वो अगर चाहे तो तुम्हें रंक से राजा बना देगा। तो बस यही तो चाहिए था। सीमा एकदम खुश हो गई कि बस बाबा जी आप बताओ कि करना क्या है, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। तो अब जो बात आप सुनने वाले हो ना, उसको सुनकर मेरे ख्याल से किसी भी माता पिता के वो अपने कानों पर विश्वास हो ही नहीं पाएगा। भाई मैं भी एक पिता हूँ, तो अगर मुझे कोई बोले कि तुम्हें अपने बच्चे को भेजना होगा और उसके बाद तुम्हारा बच्चा उसके काबू में रहेगा, उसके ऊपर हावी रहेगा और शायद वो उसकी जान भी ले लेगा, तो क्या कोई माता पिता अपने बच्चे को भेजेंगे? लेकिन सीमा जी ने ऐसा ही किया, बिल्कुल आपकी और मेरी सोच से अलग। उस बाबा ने इनको बताया कि तुम्हें अपनी एक बेटी को भेजना होगा उस इमली के पेड़ के पास, और जब तक वो खबीज उससे खुश नहीं हो जाता तब तक उसके लिए रेगुलर खाना भेजना होगा, जो जो सामान मैं बताऊंगा वो वो भेजना होगा। और अगर वो खुश हो गया और वो अगर तुम्हारी बेटी के ऊपर आ गया तो बस तुम समझो कि जो तुम चाहोगी वो ही होगा। अब सीमा जी को क्या था, उनके लिए तो ये जो पांच बेटियां हैं ये आप समझ लो कि बोझ थी। जैसा कि मोनिका ने बताया कि हमारी मम्मी जो है सिर्फ हमारे भाई को प्यार करती थी, तो सीमा जी ने क्या करा, अपनी एक बड़ी बेटी को जिसका नाम निशा था उसको बोला कि तू ऐसे ऐसे करके और इमली के पेड़ के पास ये सामान रख के आया कर और थोड़ी देर वहां बैठा कर। अब निशा ने कई बार पूछा कि मम्मी ऐसा क्यों कर रही हो, मम्मी ये टोने टोटके बाजी में कुछ नहीं रखा है, लेकिन बोलो तो करेगी नहीं तो इस घर में रहेगी नहीं। अब अगर एक लड़की से आप ऐसा कह दो तो वो क्या ही करे, और वो जानती थी कि अगर कुछ बुरा भी होगा तो चलो मेरे साथ होगा, वो अपनी मम्मी के कहने पर चली भी गई। अब ये रेगुलर टाइम चलता रहा, इमली के पेड़ के पास खाना ले जाना, आना, वहां बैठना।
और कुछ इस तरह के शब्द बोलना जो कि उस बाबा ने इनको बताए थे। और उस Khabees को और उस बाबा को इंतजार था निशा के फर्स्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड, मतलब जिसे लोग डेट बोल देते हैं, वो आने का, क्योंकि जिस दिन ऐसा हुआ उसी दिन उनको वो शैतान दिखा। निशा ने पहली बार अपनी आंखों से उस पेड़ पर उस शैतान की परछाई देखी और जब वो सामने आया उसके तो बस उसके होश उड़ गए। इतना भयंकर, इतना गंदा कि क्या ही बोला जाए उसके बारे में। वो Khabees उसको देखकर ऐसे खुश हो रहा था कि मानो कि किसी शेर को बकरी मिल गई हो खाने के लिए। बोलो मैं तुझसे खुश हुआ और अब मैं तेरे साथ आने को तैयार हूँ। अब वो लड़की डर गई और जब वो देख के भागी वहां से तो सीधा अपने घर आकर उसने बताया कि ऐसे ऐसे मैंने वहां कुछ देखा और वो बिल्कुल एकदम शैतान दिख रहा था। तो इसकी माँ ने बोला बस कुछ नहीं करना तेरे को, उसको रोज खाना देकर आना है और डरना नहीं है, वो तेरा को नुकसान नहीं करेगा। और जबकि सीमा को पता था कि आगे क्या होने वाला है। बस अगले ही दिन जैसे ही निशा वहां गई तो वो Khabees उससे जुड़ गया। Khabees उसको बहुत परेशान करता था, बहुत ज्यादा, उसको इतने कष्ट दिया करता था और बोलता था कि अब के बाद अगर कोई पूछे कि मैं तुझे दिखाई देता हूं तो किसी को मेरे बारे में मत बताना, तो जो बोलेगी मैं तुझे वो दूंगा, तो जैसा बोलेगी मैं तुझे वैसा रखूंगा। अब रात को निशा के कमरे से बहुत ही दर्दनाक आवाजें आती थी, बहुत ज्यादा। वो पूरी रात चीखती चिल्लाती रहती थी और अगले दिन उसे कुछ याद भी नहीं रहता था। बस उसका शरीर ऐसे हो जाता था कि जैसे उसे किसी ने बहुत ज्यादा मारा हो और एकदम बेहाल। पर ऐसा कभी-कभी होता था, रेगुलर नहीं। निशा की माँ को सब पता तो था, लेकिन लालच की वजह से उसने कुछ नहीं किया और ना ही कभी कुछ बोला। उसकी बेटी उसे बताती रहती थी कि मुझे इतना दर्द होता है, मुझे वो इतना परेशान करता है। अब मैं आपको डायरेक्टली खुलकर तो नहीं बता सकता, लेकिन बहुत ज़्यादा उसको परेशान कर रहा था। ऐसे ही चलता रहा और धीरे धीरे अब उस लड़की की एज सत्रह साल के आसपास हो गई। ये लोग धीरे धीरे काफ़ी पैसे वाले हो चुके थे, अपना घर ले लिया, सब बढ़िया काम चल रहा है। और इस दौरान निशा की मम्मी ने कई बार उस राक्षस को निशा के बेड पर देखा, उसके साथ उसके बिल्कुल बगल में लेटे हुए। वो डर तो जाती थी, लेकिन करती क्या भाई, उसने खुद ही चुना था इसको। और हाँ, एक बात और कि इनके घर में किसी भी देवी देवता की ना तो वो मूर्ति रहने देता था और ना ही कोई पूजा अलाउड थी। उसने साफ बोल दिया था निशा को कि क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है। मैं तुम्हें बहुत पैसा दूंगा, जो तुम चाहोगे वो करूंगा, लेकिन तुम्हें मेरे हिसाब से चलना होगा अब, और मुझे कोई नहीं टोकेगा। और ऐसा ही होता रहा। और सबसे ज्यादा हैरान तो मैं निशा के पापा पर हूं, जिनका नाम हमने मदन रखा है इसमें। भाई इतना सब कुछ हो रहा है तेरे घर में, इतनी प्रॉब्लम, इतने दुख दर्द से तेरी बेटी गुजर रही है, अरे इतना क्या डरना यार, कम से कम अपनी बीवी से कुछ बोल तो सकता था तू।
लेकिन चलो अब अपने अपने घर की बात है। अब इन लोगों ने एक नया घर खरीदा और बड़ा, और लोगों ने एडवाइस किया जैसा कि सब करते हैं, बोला भाई नया घर लिया है तो कुछ पूजा पाठ हवन रखो। पर उन्होंने इसे ओल्ड कल्चर और अंधविश्वास कह के टाल दिया। और वो पहली बार था कि जब निशा की बुआ गांव से आई थी कि भाई मेरे भाई ने नया घर बनाया है तो जाके एक बार देख कर तो आए, और उसने पहली बार उस खबीस को देखा और वो देखकर इतनी डर गई और जोर जोर से चीखने लगी और चीखते चीखते पहुंची अपनी भाभी के पास, मतलब सीमा के पास, कि भाभी देखो, भाभी देखो क्या था उस निशा के साथ, देखो क्या है। वो उसने अपने भाई को भी सारी बात बताई पर कोई रिस्पॉन्स नहीं। उन्होंने बल्कि उनके मन का वहम बोलकर ये सारी बात टाल दी कि दीदी ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें सिर्फ ऐसा लगा होगा। लेकिन जो भी एक आध दिन निशा की बुआ वहां रही और जब जब वो उसे दिखता था तो उनका तो बहुत बुरा हाल हो जाता था और वो अब कोशिश कर रही थी कि निशा के आसपास भटके भी ना। अब निशा की बुआ ने बोला भी कि तुम्हारे घर में ना तो किसी भगवान की फोटो है, ना मूर्ति है, ना ही एक छोटा सा भी मंदिर है, इसलिए शायद तुम्हारे घर में इस तरह की कोई काली शक्ति आ गई है। लेकिन इन सबको तो पहले ही पता था कि क्या है और ये सिर्फ इस बात को इग्नोर ही किया जा रहे थे। तो इतना इग्नोर करने के बाद भी, कोई रिस्पॉन्स ना आने के बाद भी, अपने भाई के प्यार में और उस अपनी भतीजी निशा के प्यार में इसकी बुआ चली जाती है मंदिर कि जाके मंदिर में भगवान से प्रार्थना करूंगी और वहां से कुछ प्रसाद वगैरह लाके इस लड़की को खिलाऊंगी, कुछ गंगा जल छिड़कूंगी तो शायद कुछ फर्क पड़े। अब अगले दिन वो चली जाती हैं मंदिर की तरफ, पूजा अर्चना करके पंडित जी को बताती हैं वहां ऐसा ऐसा है पंडित जी, मेरी शायद भतीजी के ऊपर कोई गलत शक्ति है। तो पंडित जी उसको प्रसाद दे देते हैं कि जाओ बेटा भगवान का प्रसाद है, ये खिला देना और ये मैं जल दे रहा हूँ, ये जल से छिड़क देना उसके ऊपर, कोई भी इस तरह की शक्ति होगी तो बेटा वो चली जाएगी। वह जैसा कि जनरली लोग बताते हैं और करते हैं। अब शायद उस खबीस को पहले से पता था कि उसकी बुआ क्या करने वाली है, तो वो निशा को ले गया अपने साथ और मंदिर से वापसी के रास्ते में उसी इमली के पेड़ पर जाकर उसको बिठा दिया। और निशा वहां पर दोपहर के टाइम में जोर जोर से बाल खोलकर हंसे जा रही है <laughs> जबरदस्ती, बहुत भयंकर तरीके से। मतलब एक तो क्या है, किसी इंसान को हंसी आ रही है और कोई इंसान वाकई में शैतानी हंसी हंस रहा है। उसकी बुआ ने वापसी में देखा कि इस पेड़ के आसपास बहुत भीड़ लगी हुई है, तो बहुत लोग जानते हैं कि हर इमली के पेड़ के पास दोपहर में नहीं जाना चाहिए। उसकी बुआ को लगा लग रहा है ऐसी कोई गलत कुछ हो गया किसी के साथ, जाके एक बार देख तो लेती, दूर से देख लूंगी चलो। आज वहां जाकर देखती है तो उसकी खुद की भतीजी निशा वहां पर बैठी हुई है और जोर जोर से हंसे जा रही है, कभी सीधा लटक रही है, कभी उल्टा लटक रही है, बाल जोर जोर से घुमा रही है, अपने पूरा सर घुमा रही है। और उसे देखकर जो लोग देख रहे हैं ना वहां पर, सबके पसीने छूट गए। निशा की बुआ उसे बार बार बुला रही है, निशा निशा। वो निशा हो तो वो सुने, अभी तो उसके अंदर वो खबीज पूरा कंट्रोल करके बैठा है पूरा। वो नीचे कूदती है और पास में ही नीचे जमीन पर लाल चींटियों का एक झुंड था, होता ना जहां पर बहुत सारी चींटियां इकट्ठी हो जाती हैं, तो उसने सबके सामने जिस चींटी को हम छूते हुए भी डरते हैं, लाल चींटियों को, उन चींटियों को उठाकर पूरा मुंह में भर लिया और खाते खाते, और सोचो किसी ने अपने मुंह में चींटियां भरी हुई हैं और खाए जा, सबके होश उड़ गए और आधे से लोग तो वहां से भाग गए उसका रूप देखकर, और हा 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 ऐसे हंसे ही जा रही है बहुत बुरी तरीके से। और फिर भगे भगे चली गई अपने घर। उसके शरीर पर चींटियां लगी हुई हैं। अब उसकी बुआ थोड़ी देर के लिए तो वहीं एकदम सहम गई कि अब क्या करूं मैं, लेकिन फिर उसे अब घर तो जाना ही था। और आज वो सोच रही थी कि अब जब मेरे भाई और भाभी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है तो मैं इस पछड़े में क्यों पड़ूं, आज जाकर मैं अपने घर वापस चली जाऊंगी। अब वो जाती है तो पहले से ही निशा उनको घर के अंदर दिखाई देती है और एक अलग सी हंसी नहीं होती कि आजा तेरा इंतजार कर रही थी मैं, आजा। और वो जितनी भी चींटियां उसने वो अपने ऊपर लथेड़ रखी थी वो सारी की सारी अपनी बुआ के ऊपर मल देती है। बोला ले खुश हो जा, हो जा खुश, खा ले खा ले। अरे उसकी बुआ की हालत खराब हो गई, इतना भयंकर उसने निशा को धक्का मारा कि दूर हट मुझसे, मुझे पता है तू कौन है, शैतान, दूर हो जा मुझसे। और वो जो जल लेकर आई थी वो जल फेंक कर मारती है इसके ऊपर, निशा के ऊपर, कि कुछ तो फर्क होगा, ये मुझे तो छोड़े, इसके ऊपर से ये चीज जाए जाए ना जाए, कम से कम मुझे तो छोड़े ये चीज। और फिर उसकी बुआ को वो पटक पटक के मारता है, बहुत बुरा हाल कर देता है। मतलब ये सोच लो कि सिर्फ जान ही निकलनी बाकी रह गई थी उनकी। वो घर के बाहर भाग जाती हैं और वहीं से अपने हस्बैंड को फोन करती हैं कि तुम घर मत आना और बस मुझे यहीं से ले जाओ। सारी कहानी बताती है अपने हस्बैंड को। और ये सब देख रहे थे इसके घर में बाकी सारे बच्चे भी। सोचो उन बच्चों पर क्या फर्क होता होगा, क्या असर आता होगा उन बच्चों पर, उन लड़कियों पर जो ये सब चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनती थी रात को, और सब पता था कि क्या हो रहा है, लेकिन मम्मी पापा सुनना नहीं चाहते। उनको तो सिर्फ एक चीज़ था, वो अपने बेटे विशाल के साथ ना उसे बहुत प्यार लाड प्यार से रखते थे, इन सब चीज़ों से दूर। और पिछले ही साल से उन्होंने इसको हॉस्टल भेज दिया कि बेटा जब तू इन सब चीज़ों से दूर रहे तो अपनी लाइफ बना, और लड़कियां सब यहीं हैं और वो सब इसी माहौल में पल रही हैं और बड़ी हो रही हैं। अब जितना भी पैसा ये लोग चाहते थे निशा के माता पिता, उतना पैसा इनको मिल चुका था। तो अब इनके मन में चल रहा था कि अब इस निशा से छुटकारा कैसे पाया जाए, और जो भी ये काली शक्ति है भाई वो तो इसके साथ जुड़ी हुई है, तो अब करें क्या, इसे कुछ बोल नहीं सकते, इसको डांट नहीं सकते। इनफैक्ट अगर कोई गलती से निशा की तरफ आंख उठा लेता रहा ना, मतलब थोड़ा सा घूर कर देख लिया, तो हफ्तों तक उसकी तबीयत खराब रहती थी। वो खबीज जितना परेशान करके रखता था सबको। तो निशा की मम्मी के दिमाग में आइडिया आया कि एक काम करते हैं, अब इसकी शादी कर देते हैं और शादी के बाद अपने घर चली जाएगी, जो होगा वहां होगा, ऐसी बोलते ना अंधेरे में रखकर किसी को शादी करवा देंगे इसकी। और भाई जो लड़का देखने के लिए आए ये उसे ही अपना भयंकर रूप देख के डरा के भगा दे। एक बार हुआ, दो बार हुआ, और एक बार तो क्या हुआ, लड़के वाले देखने के लिए आए और ये पूरी गंजी हो गई। घर में एक ट्रिमर से इसने अपने पूरे बाल काट दिए, पूरे जीरो गंजी। लड़के वाले देख के हैरान, बोले भाई ये क्या देखने आए हम। एक तरफ से गंजी लड़की, उसने अपने नाखूनों से पता नहीं किस चीज से अपना मुंह खरोच रखा है, रो रही है बुरी तरीके से, कभी हंस रही है उनके सामने, लड़के वालों के सामने। तो कोई करेगा ऐसी लड़की से शादी? तो भाई सब भाग जाते हैं। तो वो खबीज अब क्या है, खुलकर सबके सामने आता है और वही मर्दानी आवाज में, राक्षसी आवाज में बोलता, देखो मैंने अभी तक तुम्हारे घर परिवार में किसी का कुछ बुरा नहीं किया है, लेकिन अगर तुमने इसकी शादी कहीं और करने की कोशिश करी तो मैं बता रहा हूं सर्वनाश कर दूंगा तुम्हारा। तुम्हें मुझसे कुछ और चाहिए तो कुछ और मांगो, तुमने अब तक जो जो मुझसे मांगा इस निशा के जरिए मैंने तुम्हें सब दिया है, लेकिन ये लड़की मुझसे अब दूर नहीं हो सकती, मैं इसे नहीं छोड़ सकता, ये मेरे साथ ही रहेगी और मेरे साथ ही जाएगी जब मैं जाऊंगा तो। और हाँ, मैं अब इससे शादी करने वाला हूं। उसी इमली के पेड़ के पास रात को बारह बजे तुम सब लोग तैयार रहना, मैं आऊंगा और तुम सबके सामने इससे निकाह कबूल करूंगा और इसके बाद मैं इसे अपनी दुनिया में ले जाऊंगा और तुम सबको इतने पैसे देकर जाऊंगा, इतनी दौलत दूंगा जो कभी खत्म भी नहीं होगी। अब आज उसका ये रूप देखकर और निशा को सबके सामने तड़पता देखकर सबने अपनी आंखों से लाइव देखा आज, क्योंकि पहले जो भी होता था वो होता था कमरे में, लेकिन आज देखकर शायद निशा की मम्मी की ममता जाग गई कि इतना इतना दर्द देता है मेरी बेटी को ये। अब उन्होंने इस खबीस से थोड़ा टाइम मांगा कि तुम आज और रुक जाओ, कोई बात नहीं, हम तुमसे ही शादी करवा देंगे, कोई बात नहीं, तुम ही ले जाना इसे अपने साथ, लेकिन बस थोड़ा सा समय दे दो हमें। पर वो खबीज इनकी पूरी, वो हर एक चीज जानता था कि इनके मन में क्या चल रहा है, ये क्या करना चाह रहे हैं। उसने बोला कोई बात नहीं, तुम्हारे दिल में जो चल रहा है ना तुम सब करके देख लो, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। और जैसे जैसे घंटे बीतते जा रहे थे उस दिन के, वैसे वैसे उस खबीस का प्रकोप उस निशा के ऊपर बढ़ता ही चला जा रहा था। और वो पूरे दिन उसी अजीब आवाज में बार बार कभी कुछ बोले, कभी हंसे, कभी रोए। और उसने जो टॉर्चर था वो अब सिर्फ निशा तक नहीं रखा, वो इनके बाकी बच्चों पर, बाकी बेटियों पर भी ले आया। किसी का गला दबा रहा है, किसी के साथ कुछ कर रहा है, किसी को गलत तरीके से टच कर रहा है। उसका टॉर्चर उसने अपना लिमिट तक ले गया एकदम। और उसके बाद रात होते होते निशा के घर वालों ने बोल दिया कोई बात नहीं, तुम ले जाओ भाई इसे, तुम शादी कर लो, जो तुम चाहते हो वो कर लो, बस हमें माफ करो। क्योंकि वो बारह घंटे उसने काटने भारी कर दिए। जब उनके जैसे ही उनके मन में आया कि हम किसी तरीके से निशा को इसके चंगुल से बचा लेंगे। अब जो कुछ भी उस रात को हुआ वो मोनिका ने अपनी आंखों से तो देखा नहीं, लेकिन जैसा कि उसकी माँ ने उसे बताया कि वो खबीस साक्षात अपने रूप में, एक अलग सा रूप था उसका, बहुत ही घिनौना, उस रूप में सबके सामने आया, अपने तरीके से जो भी उसका तरीका था उसने उससे शादी की और सबके सामने बस पूछो मत उसने क्या क्या किया। और सबको बोला, एक काम करो, अब तुम जाओ, मैं इसे लेकर चला जाऊंगा और अब वापस मुड़कर मत देखना, मैं अभी सिमली के पेड़ पर ही आज रात को रहूंगा इसके साथ, और सुबह ना तो तुम्हें ये लड़की मिलेगी और ना मैं, लेकिन हाँ तुमने मेरी बात मानी तो मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, और मैं इस सब के बदले तुम्हें गड़े हुए धन के बारे में बताता हूँ, गड़ा हुआ सोना, तुम उसे वहां जाकर खोद लेना और तुम्हारा जो कुछ भी तुम्हारी और छोटी मोटी इच्छाएं बच गई हैं वो सब पूरी हो जाएंगी। ये पैसा तुम्हारा कभी खत्म होगा ही नहीं, तुम्हारे जीते जी कभी ये पैसा खत्म नहीं होगा। अब ऐसा उसने जानबूझकर किया था, वो चिढ़ गया था कि तुम बचाओगे इसे मुझसे, लो अब तुम्हारे साथ क्या होगा तुम देखना, क्योंकि खबीज एक ऐसी शक्ति है कि अगर वो गुस्सा हो जाए तो बस फिर आपको कोई नहीं बचा सकता। तो उसने जानबूझकर इस धन के बारे में बताया। घर जाकर थोड़ा बहुत इन्होंने मातम किया कि भाई हमारी बेटी थी, वो ले गया, वो ले जाएगा। बाकी बहनों ने पूछा अपनी बहन के बारे में कि मम्मी बहन कहाँ गई, उसे कहाँ छोड़ आए। तो उन्होंने बताया कि भाई तुम देख तो रहे थे क्या हो रहा है, वो आज रात को उस इमली के पेड़ पर ही रहेगी और हम कल ले आएंगे सुबह उसे जाकर। और अब निशा की मम्मी के दिमाग में ये था कि चलो उसके साथ जो होगा सो होगा, लेकिन मेरे बाकी बच्चों के साथ और मेरा बेटा जो है वो सुख से और बढ़िया जीवन काटेगा, और अब के बाद मैं इस तरह के टोने टोटके नहीं करूंगी, लेकिन बस आखिरी बार वो गड़ा हुआ धन ले लूं। देख रहे हो लालच कितना गलत हो गया, सिर्फ पैसा दिख रहा है अभी भी। और इन्हें नहीं पता था कि उस खबीस ने इन्हें जानबूझकर बताया है, क्योंकि उस धन के साथ आप शायद जानते होंगे कि हर गड़े हुए धन के साथ कोई ना कोई शराब जुड़ा हुआ होता है, कोई ऐसी शक्ति जुड़ी हुई होती है जिसको बलि चाहिए होती है। और जैसा उस खबीज ने बताया था उन्हें कि जाना, उस जगह खोदना, और खोदते समय जब तुम उस सामान को निकाल रहे होगे तो सिर्फ तुम्हें यह बोलना है कि जो तुम्हें चाहिए हम वो देंगे। तो ऐसा ही बोलते हुए सीमा और उसके हस्बैंड जाकर वो घड़ा निकाल लाते हैं और सोने से खचाखच भरा हुआ, सोने के जेवर, सोने के सिक्के, इतना पैसा देखकर एकदम उनका दिमाग घूम गया। और जो उनके दुख था ना उनके मन में अपनी बेटी के जाने का, वो सब छूमंतर हो गया। उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि आज रात तो रुक जाएं, कल बेटी के साथ क्या होगा क्या ना होगा पता नहीं। वो उन्होंने ये काम आज रात रात में कर लिया। अगले दिन सुबह जाते हैं उस इमली के पेड़ के पास तो निशा की लाश पड़ी हुई मिलती है। अब निशा का अंतिम संस्कार करने के लिए वही उसके भाई का आना भी जरूरी था वहां पर। अब ऐसा थोड़ी ही है कि भाई बहन की मौत हो गई और भाई को ना बुलाया जाए वहां से। उसके भाई विशाल को बुलाया जाता है वहां से, जहाँ वो हॉस्टल में पढ़ा करता था। और सारी बात पता चलती है उसको। उसकी बहनें जो हैं छोटी, मोनिका थोड़ी सी पहले से ही खुले विचारों की लड़की, और घर वालों से भी डरने दबने वाला उसका नेचर था नहीं। वो अपने भाई को सब बता देती है कि तेरे चक्कर में मम्मी पापा ने हम बहनों की जीवन बर्बाद कर दिया और ये जो निशा मरी है ना, ये भी तेरे चक्कर में मरी है। मम्मी और पापा को सिर्फ तेरे लिए पैसा चाहिए था और सिर्फ तुझसे ही प्यार करते हैं। पर विशाल ऐसा लड़का था नहीं, वो ये सब सुन के बहुत दुखी होता है। अपनी मम्मी पापा को खूब सुनाता है, बोला अगर कल को मैं मर गया तो फिर क्या करोगे इस पैसे का तुम। अब घर में इस तरह की बातें होने के बाद उसकी अस्थि विसर्जन करने के लिए ये लोग जाते हैं हरिद्वार। और रास्ते में जाते जाते ही इनके बेटे की तबीयत खराब होने लग जाती है। बुखार हो गया है, उल्टियां कर रहा है, दस लग गए हैं इसको। मतलब कुछ घंटे के दौरान ही भाई इटावा से हरिद्वार है ही कितना दूर, इतनी दूर में ये लड़का बिल्कुल झूल गया शरीर से। अब अस्थि विसर्जन करने से पहले ही ये लोग डॉक्टरों के चक्कर काट रहे हैं। आसपास में जो भी डॉक्टर मिला कि भाई कुछ आराम हो जाए और बाकी हम अपने घर जाकर इसको वहां दिखा लेंगे अपने तरीके से। और जो भी पूजा पाठ होती है वो करवा कर, और ये सब लोग क्या है कि चलो गंगा जी में अपना स्नान कर लेते हैं। तो वहीं एक साधु महात्मा का कमंडल जो होता है वो पानी में बह के जा रहा था और वो हाथ लग जाता है निशा की मम्मी के, और निशा की मम्मी उस कमंडल को लेकर वो साधु महात्मा दिख जाते हैं कि उनका कमंडल है ये, और वो जाकर उनको वापस दे देती हैं। उनके पैर छूती हैं कि और कि बाबा ये लो आपका अपना कमंडल। और तभी वो बाबा सीमा जी के सर पर हाथ रखते हैं आशीर्वाद देने के लिए, और हाथ रखते ही उनके सर पर वो सारी बातें बताने लगते हैं। बीच गंगा जी में खड़े हुए घुटने घुटने तक दोनों लोग पानी में, और वो बोलते हैं कि तेरे पापों का प्रायश्चित ये गंगा माँ भी नहीं कर पाएगी, तेरे पाप नहीं धुलेंगे इससे। तूने लालच के चक्कर में अपनी बेटी को गवा दिया और उसी लालच के चक्कर में अब तू अपने बेटे को गंवाने वाली है, तू देखना। पर मैं तुझे सिर्फ ये आशीर्वाद देता हूं कि तेरे दुख थोड़े से कम हो जाएं बस, और जा जो तूने किया है तो वो भोगेगी, वो तो तुझे इसी जन्म में यहीं भोग के जाना है। अब वो बाबा की सारी बातें सुनकर उसे लग, पता तो चली जाता क्योंकि ज्ञानी है कोई ये, उनके पैर पकड़ लेती है, बाबा किसी तरीके से मेरा बेटा बचा दो बाबा, तेरे बेटे के ऊपर एक श्राप है, जहां से गड़ा हुआ धन लाई है, पता है ना क्या बोला था तूने? हाँ बाबा याद है। तो बस तूने बोला था ना जो चाहिए होगा हम वो देंगे, तो उस धन को चाहिए थी तेरे घर के एक बेटे की बलि, और तेरे घर में तो एक ही बेटा है। डॉक्टरों को दिखा लिया, कोई आराम नहीं हुआ ना, घर जा और घर जाकर तुझे वापस यहीं आना पड़ेगा दोबारा। तो बाबा को छुपाए, बताओ बाबा हम क्या करें, बाबा आप जो बोलोगे हम करेंगे। और देख अब ये तेरे विधान में लिखा हुआ है, अब तो तुझे ये कष्ट भोगना पड़ेगा। मैं सिर्फ तुझे और तेरे बच्चों को ये आशीर्वाद दे सकता हूं कि अब आगे तेरे ऊपर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो तेरे बाकी बच्चों को। और हाँ, उस खबीस का पूरा टाइम हो गया था और वो जाने वाला था, और तुमने उसे ऐसे समय पे छेड़ दिया, इसलिए जाते जाते उसने तुम्हारा विनाश की जड़ बो दी तुम्हारे लिए। और उस घड़े धन के बारे में जो बताया था ना उसने, वो जानबूझकर बताया था तुम्हें, लेकिन तुम जैसे लोगों के साथ ऐसा होना ही चाहिए ताकि बाकी लोगों को पता चले कि इस तरीके के गलत कर्मों का जो फल है वो कितना भयंकर होता है।
और वो बाबा गुस्से में वहां से चले जाते हैं। ये लोग वापस आते हैं अपने घर और मुश्किल से एक हफ्ते के अंदर अंदर इनके बेटे की भी डेथ हो जाती है, विशाल की। अब सोचो उन बाकी लड़कियों पर, वो चार लड़कियां जो अभी बची हुई हैं घर में, उन पर क्या असर पड़ा होगा कि हमारे माता पिता के लिए ना तो भाई कुछ था, ना हमारी बड़ी बहन कुछ थी, तो हम क्या होंगे? उनके लिए तो सिर्फ पैसा ही सब कुछ है। तो ऐसा ना हो इस पैसे के चक्कर में, इस धन दौलत के चक्कर में एक दिन हमारा भी यही हाल हो। तो वो सारी बहनें आपस में बात करती हैं और मोनिका जो कि शुरू से निडर टाइप की लड़की थी, वो घर में भी ज़्यादा फालतू सुनती नहीं थी किसी की। तो वो बोलती है एक काम करते हैं, अब यहाँ से चल चलते हैं, इनका पैसा इनकी धन दौलत इन्हीं मुबारक। और वो अपनी बाकी बहनों के साथ किसी और शहर में आके रहने लगती हैं। शहर का नाम मुझे तो इन्होंने व्हाट्सएप में बताया है, लेकिन जैसा कि इन्होंने मना किया है कि आप मेरे शहर का नाम भी मत बताना, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरे माँ बाप मुझे यहाँ ढूंढते हुए आ जाएं। आज ये लोग छोटे मोटे काम करके अपना जीवन चला रहे हैं और ये जो इतने भयंकर मंजर थे इनके जीवन के, ये कभी नहीं जाएंगे। मोनिका बताती है कि आज भी मेरी बहन निशा की चीखें जो हम रात में सुनते थे, वो सपने में सुन के मैं आज भी चौंक के उठ जाती हूँ रात को। और ना ही मैं कभी भूल पाऊंगी जो हमारे परिवार के साथ हुआ, जो हमारे परिवार के साथ मेरी माँ ने और मेरे पिता ने किया, कभी नहीं। और उन्होंने बोला कि आप ये कहानी में ज़रूर बोलना कि मम्मी पापा मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। तो बस आज की ये लालच की कहानी यहीं तक थी कि कैसे एक लालची दिमाग ने कैसे अपना पूरा परिवार खराब कर लिया। पहले तो बेटे का लालच कि भाई बेटा हो जाए, फिर पैसे का लालच कि पैसा हो जाए, फिर और पैसे का लालच। तो अब आप उस सीमा और मदन के बारे में सोचिए कि अब इस पैसे का क्या मुरब्बा बनाओगे, क्या करोगे इस पैसे का? तुम्हारे बच्चे तुम्हारे साथ नहीं, कुछ नहीं। और मोनिका ने बताया कि आज भी मेरे परिवार, मेरे मम्मी पापा के पास बहुत पैसा है, जहां भी वो रहते हैं बहुत पैसा उनके पास, लेकिन ना तो कोई रिश्तेदार उनसे जुड़ना चाहता है और ना ही हम। तो आज की कहानी यहीं तक थी। आप बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये कहानी। भाई मेरा तो बिल्कुल फ्यूज उड़ा दिया इस कहानी ने कि इंसान पैसे के चक्कर में इतना कुछ कर सकता है। अरे बेटा बेटी सब बराबर है यार, और पैसा आज है कल नहीं है। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी एक और किसी सच्ची और डरावनी कहानी के साथ। आप सुन रहे थे सूरज यादव को। ओम नमः शिवाय, जय श्री बालाजी, हर हर महादेव।